इसका आंसर ऑलमोस्ट आ रहा है 22 परसेंट। अब 22 परसेंट क्या है? 22 परसेंट जो है ये 20 से ज़्यादा है। 20 से अगर ज़्यादा है तो ये दमा है। This is asthma.
अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम Dr jehangir khan है और आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल पे देख रहे हैं Dr jehangir khan के नाम से। तो आज हम डिस्कस करेंगे जो प्रीवियसली वीडियो मैंने डिस्कस की थी, जिसका लिंक मैंने मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है कि आप किस तरह घर बैठे जो है वो दमा की तशख़ीस कर सकते हैं, यानी asthma की तशख़ीस कर सकते हैं एक सिंपल Peakflowmeter इस्तेमाल करने से। बस आपने पोंख मारनी है और आपने वो रीडिंग जो है वो यूज़ करके उससे तशख़ीस करनी है। तो आज जो है ये उसका सेकंड पार्ट है। अगर किसी ने वो वीडियो नहीं देखी है तो पहले वो देख लें, क्योंकि उसकी इस वीडियो की समझ तब आएगी जब आप वो वाली वीडियो देख लें।
तो चलते हैं स्क्रीन की तरफ और वीडियो को समझने के लिए आपने इसको एंड तक देखना है। तो स्क्रीन पे चलते हैं।
तो <clears throat> यहाँ पे आप देख सकते हैं ये सुबह वाली रीडिंग है और ये शाम वाली रीडिंग है, जो ये वाली है। सुबह शाम, सुबह शाम, सुबह शाम, सुबह शाम, सुबह शाम, सुबह शाम। ये ऑलमोस्ट एक दो तीन चार पाँच छः सात दिन के लिए आपने ये रीडिंग ले ली। <clears throat> और <clears throat> मैंने लास्ट टाइम बताया था आपको कि आपने तीन बार कोशिश करनी हो, तीन में जो सबसे ज़्यादा हो आपने वो अब इधर लिखना है। तो हमने अब क्या करना है, हमने अब ये करना है, ये बात ज़रा गौर से सुने। हमने अब ये करना है, जो जितने भी जो है, जो ये वाली रीडिंग है, जो ऊपर वाली ये वाली, ये सारे प्लस करने हैं। 350 plus 300 plus 250 plus 500 plus 300 plus 350 plus 400, और उसको किस चीज़ पे डिवाइड करना है, 7 पे। तो ये मॉर्निंग वाली रीडिंग की एवरेज आ जाएगी। फिर आपने क्या करना है, शाम वाली जो 400, 500, 300 ये सारे जमा करने हैं। जब ये प्लस करेंगे तो प्लस करने के बाद आपके पास एक रीडिंग आ जाएगी, उसको फिर 7 पे डिवाइड करना है। तो आपके पास जो है मॉर्निंग वाली एवरेज भी आ जाएगी और इवनिंग वाली एवरेज भी आ जाएगी। तो आपने अब क्या करना है, अब आगे बढ़ते हैं। आपने अब ये करना है कि आपके पास सपोज मॉर्निंग वाली रीडिंग आ गई 400, मॉर्निंग वाली रीडिंग आपके पास आ गई 400 और शाम वाली रीडिंग आपके पास आ गई 500। ये एवरेज की मैं बात कर रहा हूँ। जब आपने सब कुछ कर लिया, जो मैंने अभी एवरेज आपको बता दिया कि किस तरह निकालना है, तो मॉर्निंग वाली 400 आ गई और शाम वाली 500 आ गई। तो आपने क्या करना है, जो सबसे बड़ा हो उससे वो छोटा वाला माइनस करना है। अब इसमें बड़ा कौन सा है, 500 है, और छोटा कौन सा है, 400 वाला। तो आपने क्या करना है, 500 से 400 माइनस करना है, तो उससे क्या आ गया, 100। फिर आपने क्या करना है, फिर आपने ये करना है कि जो 500 है और 400 है इसका भी एवरेज लेना है। 500 प्लस 400 डिवाइड बाई 2, तो इसका एवरेज क्या आ जाएगा, आपने वो एवरेज लेनी है, तो इसका क्या 900 450 आ गया। तो आपने अभी क्या करना है, आपने ये करना है कि आपने इस 100 को ऊपर लेना है, 450 को नीचे लेना है। अभी करते हैं, 100 divided by चार सौ पचास मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड। तो इसको आपने कर लेना है और इसको कर लेने के बाद आपने फिर चेक करना है कि कितना आता है। तो ये मल्टीप्लाई करें, इसका आंसर ऑलमोस्ट आ रहा है ट्वेंटी टू परसेंट। अब ट्वेंटी टू परसेंट क्या है? ट्वेंटी टू परसेंट जो है ये ट्वेंटी से ज़्यादा है। ट्वेंटी से अगर ज़्यादा है तो ये दमा है। This is asthma. तो ये पूरी वीडियो थी आपको समझाने के लिए, महंगे टेस्टों की ज़रूरत नहीं है। और अगर आप डॉक्टर के पास जाते हैं तो स्पायरोमेट्री जो वो कराते हैं तो उसमें बहुत ज़्यादा टेक्निकल इश्यूज आते हैं। सबसे ज़्यादा रिलायबल मेथड ये है, इसको पीक फ्लो डायरी कहते हैं। तो इससे आपको अंदाज़ा होता है कि आपको दमा है या नहीं है। अब अगर ये पेशेंट जो है ये दवाई पे हो, इन्हेलर इस्तेमाल कर रहा हो, उसका फिर भी ट्वेंटी से ज़्यादा रहे तो इसका मतलब है ये बहुत डेंजरस asthma है और इसने डॉक्टर के साथ, किसी मुस्तनद डॉक्टर के साथ रुजू करना है और अपनी दवाई को जो है वो मेंटेन करना है। तो इस तरह की वीडियो अगर आप चाहते हैं कि मैं अपलोड किया करूँ तो मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, शेयर करें और आ, बेल का आइकन दबाएं ताकि आपको मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन आती रहे। शुक्रिया।